तो hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट करने वाले हैं वो है world affairs से। pd sir ने लाया है, ओल्ड वीडियो है, शायद दो तीन दिन का ओल्ड है, कितने दिन का, अच्छा ट्वेल्व आवर्स <laughs> आज ही का वीडियो है, सॉरी। तो हम उस वीडियो पे रिएक्ट करने वाले हैं। Why do Chinese soldiers wear this on their nose, should India do this too, let's see क्या है, जो भी होगा वीडियो के टॉपिक में उस टॉपिक के ऊपर हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो पहले वीडियो देख लेते हैं। ओके, let's start. और आगे अब, और अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज प्लीज भाई लोग सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, वैसे भी मेरा ऑडियंस छोटा है, छोटा सा चैनल है, फिर भी अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए। तो let's start.
नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। Now recently china ने कुछ वीडियोस रिलीज करी है अपने सोल्जर्स की लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास, और इन्होंने यहाँ पर दिखाया है कि इनके सोल्जर्स एक यूनिक टाइप का इक्विपमेंट यूज कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे एक मिलिट्री ग्रेड का बॉक्स है और ये कुछ ट्यूब्स हैं जो Chinese soldiers के नाक के अंदर जा रही है। ये बेसिकली एक मिलिट्री ग्रेड का पोर्टेबल ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर है जो chinese army अपने सोल्जर्स को प्रोवाइड कर रही है बॉर्डर के पास, क्योंकि Indian बॉर्डर के पास में अगर आप अगर देखो Chinese soldiers को काफी बार तीन हजार मीटर तक की जो ऊंचाई है
इनकी सूख गई है भाई, इनकी सूख गए। हमारे, हमारे जवान कहाँ कहाँ पे रहते हैं, हम लोग कारगिल लड़े भाई, हम लोग पहले से माउंटेन वॉरफेयर में एक्सपर्ट है, ये सारा सूख गया है। बच्चे आए थे बाप से बच्चे दिखाने,
वहां पर डिप्लॉय होना पड़ता है, वहां पर ऑक्सीजन लेवल बड़े कम रहते हैं, तो उससे निपटने के लिए china की सरकार ने डेवलप किए हैं ये बॉक्सेस जो 95% प्योर ऑक्सीजन करते हैं प्रोड्यूस। और अगर आप सोच रहे हैं कि वेट ये ऑक्सीजन जनरेटर्स काम कैसे करते हैं, तो इसका आंसर है बैटरी। और आप इमेजिन कर सकते हैं कि अगर बैटरी से ये चलते हैं तो इनका वजन भी होगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये जो नए oxygen portable oxygen generators China use कर रहा है, ये क्या इंडिया भी यूज कर सकता है या नहीं, इनकी कॉस्ट क्या होती है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में लेजेंडरी फुटबॉलर पेले की डेथ हो गई है। इनके बारे में आपने सुना होगा, बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं, दुनिया भर में पर्सनालिटीज ने ट्वीट किया है पेले के बारे में। आपको बताना है कि पेले किस कंट्री के फुटबॉलर थे। यह है यहाँ पे आपकी option, South Africa, Iraq, Nigeria या फिर ब्राजील।
ये इजी है, इराक के थे, ब्राजील, ब्राजील।
कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। Now India china की जो बॉर्डर है, यहाँ पे लड़ना दूर की बात है, अपने सोल्जर्स को डिप्लॉय करके रखना भी ना एक चैलेंज है, इंडिया के लिए भी और china के लिए भी। और वैसे चैलेंजेस की लिस्ट देखो ना आप तो बहुत बड़ी लिस्ट है।
हम्म,
पहले आपको लड़ना होता है ठंड से, फिर यहाँ पे बहुत ही बड़ा इशू आता है ऑक्सीजन का।
एवालांच, एवालांच भी होता है।
क्या आप जानते हैं कि Indian एयरफोर्स के कई हमारे जो विमान हैं, इनका काम यही है कि रेगुलरली ऑक्सीजन टैंकर्स ये सप्लाई करते रहे हमारे जवानों को, ताकि कभी भी ऑक्सीजन की कमी आए ना, क्योंकि आप इतने ज़्यादा एलिवेटेड एरिया में ड्यूटी कर रहे होते हो। और देखो एक तो होता है कि आप थोड़ा बहुत एक्लामेटाइज हो, आप 15 से लेकर 45 दिन तक एक पूरा कोर्स करते हो, धीरे धीरे ऊंची जो पोस्ट है वहां पर जाते हो, मगर तब भी सोल्जर्स काफी बार ऑक्सीजन टैंकर्स का भी यूज करते हैं अपनी ड्यूटी को प्रॉपरली निभाने के लिए, क्योंकि सोल्जर्स जब अपनी पोस्ट पर पहुंच जाते हैं तब आप समझ लीजिए उनको ग्रूलिंग ड्यूटी निभानी होती है, देश की रक्षा करनी होती है। तो इसलिए Indian साइड, चाइनीज साइड, दोनों साइड आप देखोगे कि कॉन्स्टेंटली कोशिश रहती है कि सोल्जर्स की ऑक्सीजन सप्लाई कंप्लीट रहे। अब, अब ऐसे आप खुद सोचकर देखिए कि दो सोल्जर्स हैं, एक को प्रॉपर ऑक्सीजन सप्लाई मिल रही है, एक को प्रॉपर ऑक्सीजन सप्लाई नहीं मिल रही, तो कहीं ना कहीं उनके परफॉर्मेंस पे भी आपको इम्पैक्ट दिखेगा। इवन दो अभी के लिए जो स्टेटस है उसमें इंडिया china बॉर्डर पे गोलियां नहीं चलती। जो नाइनटीन नाइंटीज़ में एग्रीमेंट हुए थे उसके अंडर एटलीस्ट हम ये कह सकते हैं कि इंडिया और china के सोल्जर्स ने एक दूसरे पर गोलियां चलाई नहीं है।
हम्म
हाँ, बीच में रिपोर्ट्स आई थी कि गलवान इंसिडेंट के बाद हवा में गोलियां चलाई गई थी, बट एटलीस्ट सोल्जर्स ने एक दूसरे पर अभी तक गोलियां चलाई नहीं है।
हम्म
बट हम ये अज्यूम अगर करते हैं कि कल को अगर इंडिया china के बीच में स्मॉल स्केल वॉरफेयर होती है, कुछ गोलियां चलाई जाती हैं, तो डेफिनेटली अगर सोल्जर्स का जो ऑक्सीजन लेवल है, जो ऑक्सीजन की सप्लाई है सोल्जर्स को, ये प्रॉपर है, ये एडिक्वेट है, तो उनकी फायरिंग एबिलिटी में भी इंप्रूवमेंट आएगी। अब हालांकि मुझे यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा, कुछ रिसर्चेज हुई हैं in the last few years, वो ये भी कहती है कि अगर सोल्जर्स प्रॉपरली एक्लेमेटाइज हो चुके हैं तो उनकी परफॉर्मेंस में मैक्सिमम 10 से लेकर 15% की गिरावट आएगी, जो इतना बड़ा इंपैक्ट डालेगी नहीं। मगर ऑब्वियसली हम चाहेंगे कि हमारे सोल्जर्स सबसे बेहतरीन परफॉर्म करें इन कंडीशंस में।
मैक्सिमम से मैक्सिमम भी।
और यहीं पे आते हैं ये पोर्टेबल ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स। यहाँ पे आप देख पाओगे एक चाइनीज सोल्जर है और ये एक ट्यूब डली हुई है इसके दोनों नॉस्ट्रल्स में। ये जो ट्यूब है ये कनेक्टेड है इस पोर्टेबल ऑक्सीजन जनरेटर से, ये चलता है बैटरी से और इसका वेट रफली बताया जाता है कि आप मान लीजिए दो से लेकर ढाई से लेकर पाँच केजी के आसपास है। और कॉस्ट की अगर हम वैसे बात करें तो ये पोर्टेबल जनरेटर्स बत्तीस हजार तक के भी आते हैं ओपन मार्केट में और ढाई लाख रुपए तक भी इनका अमाउंट पहुंच सकता है। और ये बात मैं क्लियर कर दूं कि ये कोई इन्वेंशन नहीं है china की, ये जो एक आइडिया है काफ़ी साल पुराना है। यूएसए, जर्मनी में ये काफ़ी यूज़ होते हैं। ज़्यादातर आप देखोगे तो जो एल्डरली सिटीजन है जब वो घर से बाहर निकलते हैं काफ़ी बार तो ये पोर्टेबल ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स के साथ निकलते हैं। इंडिया में भी आप देखोगे तो फिलिप्स काफ़ी बार ये जो जनरेटर्स है बेचता है करीब दो से लेकर ढाई लाख रुपए के।
हम्म
तो डेफिनेटली इसके यूनिट महंगे पड़ते हैं, ठीक है। आप ये जनरेटर लोगे, साथ में आप बैटरी भी लोगे, कुछ और डिवाइसेस भी इसके साथ में आते हैं। टोटल आप अगर देखो तो सोल्जर्स को एडिशनल चार से पाँच केजी का वजन कैरी करना है। याद रखिएगा वो ऑलरेडी अपने वेपन्स कैरी कर रहा है, उसके कपड़ों में भी वजन है, साथ में ये एडिशनल जो वेट है तो इसको हमको काउंट करना पड़ेगा।
हम्म
फिर अगर हम इसकी कॉस्ट को देखें तो अगर हम हजारों सोल्जर्स के लिए ये परचेज करते हैं तो मिलियंस ऑफ डॉलर्स का खर्चा यहाँ पे आ जाएगा। मगर यहीं पे बात आती है इनोवेशन की। देखो china जो ये वीडियोस दिखा रहा है ना, इससे ये लोग ये नहीं दिखा रहे कि जो चीज ऑलरेडी मार्केट में चालीस हजार से लेकर ढाई लाख के आसपास की मिल रही है, वही हमने पकड़ा दी है अपने सोल्जर्स को।
मेन यहाँ पर china ये शोकेस कर रहा है कि हमारी इनोवेशन मैन्युफैक्चरिंग में इतनी है कि पहली बात तो ऐसे पोर्टेबल डिवाइसेस हमने बना दिए हैं मिलिट्री ग्रेड में, मतलब कि ये आराम से टूटेंगे नहीं, बहुत ही हार्श कंडीशन में ये परफॉर्म करते रहेंगे। उसके अलावा एक बहुत ही बड़ा एस्पेक्ट ये भी है कि china ने सीक्रेट समझ लिया है कि ऐसे डिवाइसेस कम कॉस्ट में ज़्यादा मैन्युफैक्चर कैसे करने हैं, और यहीं पर हमें काफ़ी हद तक सीखना होगा china से, क्योंकि इंडिया अपने इतिहास में सबसे बड़ी डिप्लॉयमेंट कर चुका है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, और कई साल तक हमारे soldiers line of actual control में बहुत ज़्यादा हॉस्टाइल कंडीशंस में रहेंगे। और यहाँ पे मुझे वैसे ऐड करना पड़ेगा कि डीआरडीओ ने बीच-बीच में supplemental oxygen delivery systems create किए हैं। डीआरडीओ अपनी तरफ से कुछ ना कुछ कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये आपके सामने एक इनोवेशन है डीआरडीओ की, ऑक्सीजन स्टेशंस ये बना रहे हैं, जिसके अंदर क्या होगा कि अगर मान लो कि सोल्जर्स को लग रहा है कि ऑक्सीजन की कमी है तो ये सिलेंडर से ऑक्सीजन इनहेल कर सकते हैं। ये फैसिलिटी सोल्जर्स के पास है। मगर china में भी आप अगर देखो तो ऑक्सीजन स्टेशंस ये बनाकर बैठे हैं काफ़ी सारे पहाड़ी इलाकों में। उसके बियॉन्ड अगर आपको जाना है ना तो सोल्जर्स को हमेशा एक पोर्टेबल ऑक्सीजन जनरेटर भी आपको देना होगा। और इंडिया और china के बीच में जो ये कॉन्फ्लिक्ट होगी ना लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास, इसमें एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन आएगा इनोवेशन का।
हम्म।
china अपनी तरफ से बहुत कुछ कर रहा है, इनके जो सोल्जर्स हैं ये अभी तक प्रॉपरली एक्लेमेटाइज कर नहीं पा रहे ऊंचे इलाकों में। ज्यादातर आप देखोगे ये तिब्बत के जो लोग हैं उनको ही डाल रहे हैं अपनी army में।
कर भी नहीं पाएंगे।
उसके अलावा china ये भी एक्सपेरिमेंट कर रहा है कि ये रोबोट सोल्जर्स कैसे डिप्लॉय कर सकते हैं लद्दाख रीजन के आसपास, और फिर जो इनके ईस्ट china से सोल्जर्स आ रहे हैं उनके लिए ये लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स।
हम्म।
और जो ये इनोवेशन की अगर हम बात करते हैं कि नए आइडियाज हमको लाने होंगे, नया इक्विपमेंट प्रोड्यूस करना होगा, क्योंकि जिसके सोल्जर ज़्यादा रेडी होंगे, ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे, ऊंचे हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में उनके पास ऑक्सीजन की सप्लाई होगी, वही सोल्जर्स इन दी एंड ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे कॉम्बैट में।
हाँ, ये मैंने देखा था।
और ये जो इनोवेशन है ऐसा नहीं है कि सारी डीआरडीओ ही करेगी। आप देखोगे भारत में बहुत सारे सिटीजन्स हैं वो अपनी तरफ से।
हाँ, मैंने ये वाला जो वीडियो है इसके इसके बारे में मैंने पहले ही देखा हुआ है, 2021 में ही देखा था। सोनम वांगचुक थे जिसका नाम था, शायद ये पे होगा अभी। तो सोनम, अच्छा है ही। सोनम, मेरा सोनम वांगचुक जो था वो मैंने वीडियो पहले भी देखा हुआ था, बता रहे थे इसके बारे में जो मतलब कैसे कैसे रहेंगे सोल्जर्स और क्या क्या इसका प्रोज है, कौन से कौन ज्यादा नहीं था, प्रोज ही था। तो वो बता रहे थे कि इसको अगर इंटरनेशनल मार्केट में भी ले जाना होगा तो कैसे ले जाएंगे। तो मैंने देखा हुआ है, ये बहुत अच्छा चीज है कि अगर सिर्फ जो डीआरडीओ है और जो गवर्नमेंटल इंस्टीट्यूशन है उसके अलावा भी जो लोग और है, जो कंपनी है, जो प्राइवेट सेक्टर है, अगर कोई इंडिविजुअल भी कुछ इन, इन्वेंट करता है और कुछ इनोवेशन में हेल्प करता है तो अच्छा बात है। ये ये अच्छी बात है, देश के लिए भी अच्छा है, खुद के लिए भी अच्छा है और सबके मोरल के भी मोरल के लिए भी अच्छा है। तो ये बहुत अच्छा चीज है।
कुछ ना कुछ इनोवेशन कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल आपको याद होगा 2001 में सोनम वांगचुक, इन्होंने एक यूनिक टाइप का टेंट डेवलप किया था। यहाँ पे आप देख पाओगे, इसकी मैं इमेजेस आपको दिखा रहा हूँ।
हम्म।
एक यूनिक टाइप का टेंट डेवलप किया था जहां पे Indian army के जो सोल्जर्स हैं ये रुक सकते हैं और ये टेम्परेचर को भी कंट्रोल में रखेगा। अकॉर्डिंग टू सोनम वांगचुक इस पूरे टेंट की कॉस्ट होगी अराउंड फाइव लाख के आसपास। तो इनोवेशन देखो हमको करनी होगी, साथ ही साथ डिफेंस का जो बजट है ये भी इंक्रीज करना होगा।
हम्म।
मैंने हमेशा कहा है कि इंडिया को एटलीस्ट हंड्रेड बिलियन डॉलर का
मैं भी वही कहता हूँ कि थोड़ा सा डिफेंस बजट अभी बढ़ाना चाहिए, थोड़ा नहीं मतलब अच्छा खासा बढ़ाना चाहिए, क्योंकि china, देखो china कहता है कि मेरा डिफेंस बजट 250 बिलियन या फिर 234 से 250 बिलियन के आसपास है या फिर उससे ज्यादा भी हो, लेकिन एक्चुअल में मुझे लगता है कि उसका डिफेंस बजट और ज्यादा है, एटलीस्ट थ्री से 4.5 बिलियन के आसपास है, लेकिन वो बताता नहीं। जो नेचुरल है भाई, china एक ऑटोक्रेसी है, उसका जो मन चाहे करे, घंटा फर्क पड़ता है किसको, और वो तो किसी को आने नहीं देगा, लेकिन वो जाएगा सबके बीच में, तो एक परफेक्ट है उसके लिए, तो ये सब परफेक्ट है, कोई दिक्कत ही नहीं है।
एक डिफेंस बजट चाहिए, ना सिर्फ फाइटर जेट और एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए बल्कि हमारे सोल्जर्स के लिए भी जो बॉर्डर पे डिप्लॉयड हैं। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि पेले किस कंट्री के लेजेंडरी
इराक से थे, इराक।
फुटबॉलर थे जिनकी डेथ हुई है रिसेंटली? तो यहाँ पे आपका आंसर है option D, the country of Brazil.
अरे पीले से थे क्या? ऐसे ब्राजील से थे क्या? पता ही नहीं था।
यहाँ पर आप देख पाओगे अकेले प्लेयर हैं फुटबॉल के इतिहास में जिन्होंने तीन वर्ल्ड कप जीत के दिए अपने देश को। हाल ही में आपको बताऊंगा कतर में हुआ है फीफा वर्ल्ड कप, वहां पे वर्ल्ड कप जीता है अर्जेंटीना ने। और हाँ, फाइनली यहाँ पर मैं ये ऐड कर दूं कि unacademy की साल की सबसे बड़ी सेल स्टार्ट हो चुकी है। ये
तो देखो गाइस, जो नेचुरल है वही है, china अपना इन्वेंशन कर रहा है, हमें भी करना पड़ेगा। लेकिन देखो जो एक्चुअल में है ना, china के जो army है वो हमारे जैसा प्रोफेशनल नहीं है। मतलब हाँ, मतलब जो सी लेवल ग्राउंड लेवल पे है, जो सी लेवल पे है वो ठीक है, लेकिन जितना हाई हम जाते रहेंगे, जितना ऑल्टीट्यूड में हम आगे बढ़ते रहेंगे, thousand, two thousand, three thousand feet, तो उस टाइप के मतलब उस टाइम पे Indian army बहुत एडवांस है Chinese army से, बहुत ज्यादा एडवांस है, क्योंकि हम लोगों ने मतलब माउंटेन वॉरफेयर में वर्ल्ड का सबसे बेस्ट army अगर कोई है तो वो Indian army है। उसके बाद china से पहले मैं पाकिस्तान army को रखूंगा, क्योंकि पाकिस्तान ने भी माउंटेन वॉरफेयर लड़ा है, हारे है वो अलग बात है, लेकिन लड़ा तो है एटलीस्ट। और china का बात अलग ही है, 1962 में हमारे जो प्लानिंग था, प्लॉटिंग था, वो गलत ही था, वो कौन से एंगल से सही था जो हम उसको काउंट करें। लेकिन ठीक है, हम हारे, हम मानते हैं, लेकिन उसके अलावा भी हम माउंटेन वॉरफेयर में बहुत अच्छे हैं, china से तो बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं। तो इसी को लिए हम कहते हैं यही कि थोड़ा डिफेंस बजट बढ़ाना चाहिए, जैसे pd sir ने बोला, हम भी वही कहते हैं। और उसके साथ साथ हमें और ग्रो करना होगा और इनोवेशन भी हमें आगे बढ़ना होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए, लाइक नहीं किया तो कर दो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अरे भाई मेरा हिंदी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद एंड गुड बाय।